Hello friends, आज हम लोग करें question number 9, exercise 1.3 का, से पहले मैंने सारे question करवा लिया है, अगर आपने नहीं देगा तो link description में है, आप जाके देख लीजे, question है, given the sets A is equal to 1,3,5, B is equal to 2,4,6 and C is equal to 0,2,4,6,8, which of the following may be considered as universal sets for all three sets A, B, C, तो इन तीनों को हम लोग के ध्यान में रखके universal set करना है, जिसमें यह तीनों आते हूं, फर्स चेक करते है, 0,1,2,3,4,5,6, तो इसमें हम लोग दिखते है, 1,3,5 है, 1,3,5 तो है, 2,4,6 है, 2,4,6 भी है, 0,2,4,6,8 है, 0,2,4,6 तो है, पर 8 नहीं है, तो यह तो नहीं हो सकता, second 5, तो 5, 5 हापे, 1,3,5,2,4,6, यह सब तो नहीं है, यह भी नहीं हो सकता, third है, 0,1,2,3,5,4,10 तक, तो इसमें 1,3,5 भी है, 2,4,6,8 भी है, 0,2,4,6,8 भी है, तो यह हो जाएगा, यह तो correct answer है, फोर चेक करते हैं, 1,2,3,4,5,6,7,8 इसमें A है, B है, C का 2,4,6,8 है, पर 0 नहीं है, तो यह भी हमारा नहीं हो, तो सिर्फ हमारा third answer होगा, जैसे वीडियो दिखने के लिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कीज़ें, और बहले हैं दबाए तक यह आपको सारे नोटिफिकेशन टाइप लोटे मैं मुइरें